अशिक्षित को शिक्षा दो, अज्ञानी को ज्ञान। अशिक्षित को शिक्षा दो, अज्ञानी को ज्ञान। शिक्षा से ही बन सकता है हमारा देश महान। नमस्कार। आदरणीय प्रधानाचार्य महोदया, शिक्षकगण एवं मेरे प्रिय सहपाठियों, मैं मोक्षा शर्मा कक्षा पाँचवीं क से आप सभी के समक्ष हिंदी पखवाड़ा के अंतर्गत आयोजित भाषण प्रतियोगिता, जिसका विषय है आभासी कक्षा, उस पर अपने विचार प्रस्तुत करने जा रही हूँ। कोरोना काल में आए संकटों से पूरी दुनिया ने सामना किया, जिसका प्रभाव हमारी शिक्षा प्रणाली, औद्योगिक प्रणाली व समस्त कार्य प्रणाली पर पड़ा। एक ओर औद्योगिक प्रणाली में मजदूर वर्ग से लेकर अधिकारी वर्ग व व्यापारी वर्ग तालाबंदी में आए संकटों से अभी तक नहीं उभर सके हैं। वहीं दूसरी ओर शिक्षा प्रणाली में आभासी कक्षा छात्रों एवं शिक्षकों के लिए एक वरदान के रूप में उभर कर आई है। आभासी कक्षा के कारण कई छात्र अपनी पढ़ाई कुशलता से कर सकते हैं। इसमें चित्रों, रेखा चित्रों व चलचित्रों के माध्यम से पढ़ाई को परस्पर संवादात्मक भी बनाया जा सकता है। इसमें हम लोगों ने तकनीक की सहायता से शिक्षा के क्षेत्र में एक नया स्वरूप विकसित किया है। आभासी कक्षा में किसी भी विषय पे शंका होने पर उसके व्याख्यान पश्चात उसे पुनः भी देखा जा सकता है। आभासी कक्षा में छात्र घर बैठे ही दूसरे शहर से लेकर विदेश तक के शिक्षण संस्थानों से शिक्षा व डिग्री प्राप्त कर सकता है, जिससे वह कोरोना के चंगुल से मुक्त है और घर बैठे ही शिक्षा व सुरक्षा दोनों प्राप्त कर रहा है। इसी बीच में छात्र मोबाइल व लैपटॉप जैसे उपकरणों का सदुपयोग भी सीख रहा है, जो कभी पढ़ाई के शत्रु माने जाते थे, परंतु अब वे ही पढ़ाई के मित्र बन चुके हैं। महोदया, हर सिक्के के दो पहलू होते हैं। इसी तरह आभासी कक्षा के भी दो पक्ष हैं, एक लाभदायक और दूसरा हानिकारक। तो मैं अब इसकी हानियों के बारे में चर्चा करना चाहूँगी। आभासी कक्षा के कारण छात्र को काफ़ी ज़्यादा समय स्क्रीन के सामने व्यतीत करना पड़ रहा है, जिसके कारण उसके नेत्र, उंगलियों व रीढ़ की हड्डी पर दुष्प्रभाव पड़ रहा है, जिसे साफ देखा जा सकता है। और तो और, अब छात्र जीवन में बेईमानी भी जन्म ले चुकी है, क्योंकि अब परीक्षा के समय गड़ा गधा भी घोड़ा बनने लगा है। अर्थात परीक्षा को बेईमानी से देते हुए हर छात्र अच्छे अंक पा ले रहा है और उसका सही मूल्यांकन भी नहीं हो पा रहा है। तो अंत में मैं इतना ही कहना चाहूँगी कि ना तो कोई सी शिक्षा पूर्णता से सही है और ना ही कोई सी शिक्षा प्रणाली पूर्णतः से गलत। जिस छात्र को शिक्षा प्राप्त करनी है, वह शिक्षा प्राप्त कर ही लेता है। जिस तरह नदी के बीच में पहाड़ के आ जाने से नदी का प्रवाह तो मुड़ सकता है, परंतु रुक नहीं सकता। तो मैं यही आशा करूँगी कि सभी सकारात्मक बने रहें और सारे छात्र खूब पढ़ें। धन्यवाद।